हेलो स्टूडेंट्स, सो, uh, पिछले लेक्चर में हमने डिस्कस किया था, जब हमने लाइट चैप्टर का फर्स्ट लेक्चर लिया था, in that lecture we had discussed कि किसी सरफेस पे जब लाइट रे फॉल होता है तो उसके साथ क्या-क्या हो सकता है, रिफ्लेक्शन कैसे होगा, रिफ्रैक्शन कैसे होगा, और भी बहुत सारी चीज़ें हमने डिस्कस की थी। कई टाइप के नेचुरल फिनोमिना के बारे में हम इस चैप्टर में डिस्कस करते हैं, वो सारी चीज़ें हमने बताया था। इसके बाद हम चले गए थे सीधे रिफ्लेक्शन पे कि रिफ्लेक्शन होता क्या है और रिफ्लेक्शन जब कभी भी होता है तो किन लॉज को फॉलो किया जाता है। वहां पे दो लॉज हमने देखे थे लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन में। फिर हमने बताया था कि मिरर क्या है और spherical mirror क्या होता है। spherical mirror के दो टाइप भी बताए थे हमने, कॉन्केव और concave mirror, कॉन्केव और Convex mirror. कॉन्केव का एक और नाम होता है कन्वर्जिंग मिरर, कॉन्वेक्स का एक और नाम होता है डाइवर्जिंग मिरर। तो ये सारी चीजें डिस्कस की गई थी। इसके बाद मैंने बताया था कि कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स जो मिरर से रिलेट करते हैं वो बताया था, जैसे कि pole, radius of curvature, centre of curvature, principal axis और Focus, Focal Length. ये छह टर्म्स हमने डिस्कस किया था। इसके बाद हमने बताया था कि Ray diagram कैसे बनेगा, उसके लिए हमें कुछ रूल्स डिस्कस करना होता है, राइट। तो आज का जो लेक्चर है इसमें हम डिस्कस करेंगे कि आ, किसी भी spherical mirror से Ray diagram या किसी भी ऑब्जेक्ट का जो इमेज बनता है वो किस तरीके से बनता है। लेकिन उसको डिस्कस करने से पहले हमें ये समझना जरूरी है कि जो इमेज होता है वो कैसे, मतलब इमेज किस तरीके से बनेगा और इमेज बनाने के लिए किन रूल्स को हमें यूज करना होगा, राइट। तो कॉन्केव और कॉन्वेक्स दोनों ही केस में हम ऑब्जेक्ट का, किसी भी ऑब्जेक्ट का जब इमेज या Ray diagram फॉर्म करेंगे तो वो सर्टेन रूल्स का वहां पे यूज किया जाएगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे आज डिस्कस करने वाले हैं कि किन रूल्स का यूज किया जाता है Ray diagram बनाने के लिए, चाहे concave mirror हो या Convex mirror हो। दूसरा, कॉन्केव और Convex mirror में Ray diagram कैसे बनता है सर्टेन डिस्टेंस पे ऑब्जेक्ट को जब उनके फ्रंट में रखा जाएगा तो, राइट। इमेज कैसा होगा, रियल होगा, वर्चुअल होगा, रियल कैसे इन्वर्टेड हो जाता है, वर्चुअल कैसे Erect हो जाता है, ये सारी चीजें सीखेंगे। और इसके साथ ही हम इमेज का कंपेयर भी करेंगे कॉन्केव और Convex mirror के केस में, राइट। तो इतनी चीजें आज के लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। चलो तो फिर स्टार्ट करते हैं आज का lecture. Okay, so uh, firstly we are going to discuss rules which are used to draw ray diagram. या अभी जैसे मैंने बताया कौन concave mirror हो या Convex mirror हो, किसी भी मिरर में अगर हमें Ray diagram बनाना है, ठीक है, किसी भी ऑब्जेक्ट का, तो वो सर्टेन रूल्स को फॉलो करेगा। अब देखो ये दो तीन चीजें पहले समझ लेते हैं हम इमेज के बारे में। इमेज बनता कैसे है, तो जैसे कोई भी Incidence Ray है वो किसी सरफेस पे जब जाके फॉल होती है, फॉल होने के बाद वो रिफ्लेक्ट होती है, रिफ्लेक्ट होके आएगी तो उसकी वजह से इमेज बनेगा, मतलब Reflected ray की वजह से बनेगा। तो हमें मिनिमम टू रेज चाहिए होते हैं। कितनी रेज चाहिए? टू, मिनिमम टू रेज हमें चाहिए। अब ये दोनों जो Reflected रेज है ना, मान लो ऐसे Reflected रेज एक पहली ऐसे आ रही है, दूसरी ऐसे आ रही है, ठीक, इनका Incidence Ray कुछ रहा होगा, हमने सीधे Reflected ray को बोल दिया, ये स्ट्रेट लाइन होगा। तो इस तरीके से दो Reflected रेज आ रही हैं। और अब इमेज कैसे बनता है, जब Reflected रेज अगर एक्चुअल में किसी पॉइंट पे कट करेंगे, जैसे यहाँ पे ये कट कर रही हैं, अगर रियल में किसी पॉइंट पे कट कर देंगी तो उस केस में जो इमेज बनेगा वो कैसा बनेगा, रियल इमेज बनेगा। तो simply we can say that कि real image, image is formed by actual Intersection of reflected rays, right. अब कभी-कभी क्या होता है कि हमें Virtual Image भी आ-, बन जाता है। Virtual Image कैसे बनेगा, तो मान लो कि ऐसे कहीं से लाइट रेज आती हुई अपीयर, मतलब यहाँ यहीं पे क्या हुआ होगा कि लाइट रे इसके आगे नहीं गई है, मतलब कि मान लो कि लाइट रे ऐसे आई है, ऐसे और ऐसे, राइट, ये Reflected rays हैं। अब ये पीछे, इसके पीछे ये नहीं जा सकती, इस सरफेस के पीछे हमारी नहीं गई है, लेकिन अगर हम यहाँ कहीं से देखेंगे, अगर हम यहाँ से देखेंगे तो ऐसा लगेगा कि ये लाइट रे ऐसे दूर कहीं इधर, इसको बढ़ा दूं मैं और इसको अगर इधर बढ़ा दूं तो यहाँ पे इंटरसेक्ट करती हुई अपीयर हो जाएंगी, राइट। तो इस केस में क्या हो रहा है कि Reflected rays ऐसा हमें अपीयर हो रहा है कि उस पीछे कहीं किसी पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही होंगी, राइट। तो जब हमें अपीयर होता है ऐसा कि Reflected rays इंटरसेक्ट कर रही हैं किसी पॉइंट पे, तो उस केस में जो इमेज बनता है वो कैसा बनता है, वर्चुअल। तो रियल और वर्चुअल के लिए क्या याद रखना है कि एक्चुअल इंटरसेक्शन अगर Reflected rays का होगा तो उसकी वजह से जो इमेज फॉर्म होगा वो रियल होगा, और अगर Reflected rays इंटरसेक्ट करती हुई किसी पॉइंट पे अपीयर होंगी तो उस केस में जो इमेज बनेगा वो Virtual Image बनेगा। ये तो बात नंबर एक हो गया। अब रियल और वर्चुअल के लिए दो तीन चीजें हमें और याद रखना है। देखो रियल जो होता है वो क्या होता है, इन्वर्टेड होता है। क्या होता है हमेशा, real is always inverted. Inverted मतलब कि अगर ऐसे आपने ऑब्जेक्ट रखा है, राइट, ये मान लो ऑब्जेक्ट का हेड है, सॉरी टेल है, और यहाँ पे ऑब्जेक्ट का हेड है। अब अगर इसका Real Image बनेगा तो उस केस में वो ऐसा बनेगा, इन्वर्टेड। मतलब कि देखो ये टेल नीचे था यहाँ पे, यहाँ पे टेल ऊपर आ गया, यहाँ हेड ऊपर था ऑब्जेक्ट का, यहाँ पे इमेज का ob-, अ, हेड नीचे हो जाएगा। तो ये मतलब होता है Real Image का। अगर ऐसा इमेज बना है तो इसका मतलब कि रियल एक्चुअल इंटरसेक्शन हुआ है Reflected rays का, और इसलिए ये क्या हो गया, इन्वर्टेड हो गया। अगर मैंने कहा कि ऑब्जेक्ट हमारा ऐसे रखा है तो इसका अगर Virtual Image बनेगा तो Virtual Image कैसा होगा, कुछ इस तरीके से होगा, Erect होगा। हमेशा कैसा होगा वर्चुअल, Erect, और रियल कैसा होगा, इन्वर्टेड। तो दो चीजें याद रखनी है। Real Image होता क्या है, Real Image is formed by actual intersection of Reflected rays, and virtual के लिए क्या याद रखना है कि it is formed when Reflected rays appear to cut at a point. Real is always inverted, upside down होगा, virtual is always Erect, right. ये चीजें हो गई। अच्छा, यहाँ पे रियल के केस में क्या हो रहा है कि एक्चुअल इंटरसेक्शन हो रहा है Reflected rays का, मतलब कि इस पॉइंट पे Reflected rays इंटरसेक्ट कर रही है। अगर यहाँ पे मैं स्क्रीन को रख दूं, स्क्रीन अगर कोई रखा जाता तो उस पे ये इमेज हमारा फॉर्म होता, मतलब रियल को हम स्क्रीन पे ले सकते हैं, लेकिन वर्चुअल इधर यहाँ पे लाइट रेज गई ही नहीं है, राइट। इस इस पार्ट में लाइट रेज गई नहीं है, लेकिन ऐसा हमें लग रहा है कि ये इस पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही है। तो अगर यहाँ पे आप स्क्रीन भी रख दोगे तो भी उस पर ये इमेज नहीं फॉर्म होगा, हमें बस अपीयर होगा कि वहां पे इमेज बन रही है, लेकिन हम उसको स्क्रीन पे नहीं ले सकते। तो जो वर्चुअल है इसको हम स्क्रीन पे नहीं ले सकते, रियल को स्क्रीन पे ले सकते हैं। तो एक बार जल्दी से रिकॉल कर लेते हैं हमने इमेज के बारे में क्या क्या सीखा। तो हमने देखा कि इमेज हमारा जो है वो दो टाइप का होता है, रियल और वर्चुअल। रियल कैसे बनता है? Due to actual intersection of reflected rays, and virtual कैसे बनता है? When reflected rays appear to intersect at a point. Real जो होता है वो ऑलवेज इन्वर्टेड होगा, हमेशा इन्वर्टेड होगा, और जो वर्चुअल होता है वो हमेशा क्या होगा? Erect होगा। रियल को हम स्क्रीन पे ले सकते हैं, वर्चुअल को स्क्रीन पे नहीं ले सकते। तो ये टोटल तीन बातें आपको याद रखनी है इमेज के लिए। अब एक चीज और मैंने बताया कि रिफ्लेक्टेड रेस के इंटरसेक्शन के बिहाफ पे हम इमेज का लोकेशन फाइंड करेंगे, इमेज कहाँ पे बन रही है, इमेज का पोजीशन फाइंड करेंगे, और इंटरसेक्ट कराना है इसीलिए हमें मिनिमम टू रिफ्लेक्टेड रेस चाहिए ही चाहिए, राइट। तो अब हम सीखेंगे, अभी तक हम ये समझ चुके हैं कि इमेज जो होगा वो कितने टाइप का होता है और कब हम उसको रियल कहेंगे, कब वर्चुअल कहेंगे, रियल की प्रॉपर्टी क्या होती है, वर्चुअल की प्रॉपर्टी क्या होती है, ये हम समझ चुके हैं। अब हम समझने जा रहे हैं कि जो री, जो इमेज है, कोई भी मिरर इमेज बनाने के लिए जो हमने बताया कि मिनिमम टू रेस चाहिए, वो दो रेस का सिलेक्शन कैसे करेंगे। तो इसके लिए हम चार रूल बताएंगे। इन चार में से कोई भी दो रूल का हम यूज कर लेंगे तो दो रिफ्लेक्टेड रे मिल जाएगा, ठीक है। चलो पहले रूल समझते हैं हम जल्दी से। तो फर्स्ट रूल की बात करते हैं। सबसे पहले हमने concave mirror के लिए ले लिया। This is concave mirror because this side is polished and this side is reflecting. Inner surface is reflecting and outer surface is polished. जो बल्ज्ड सरफेस है वो हमारा पॉलिश्ड है और जो इनर सरफेस है वो हमारा क्या है, रिफ्लेक्टेड है। तो इसलिए ये इमेज हमारा, ये मिरर क्या हो जाएगा हमारा, कॉनकेव। कॉनकेव मतलब कन्वर्जिंग। अब देखो इसमें पहला रूल हमें क्या याद रखना है, याद करो जब मैंने Focus का डेफिनेशन बताया था तो उस टाइम पे बताया था कि अगर Principle Axis के पैरेलल लाइट रेज जाएगी, मैंने क्या बताया था कि if incidence ray is parallel to principal axis then reflected ray cuts principal axis at a point and name of that point was focus. इसी से हमारा पहला रूल निकल के आ जाएगा कि Incidence Ray अगर पैरेलल टू Principle Axis जाएगी तो वो Focus से पास करेगी। क्लियर है बात। अच्छा एक और चीज हमने बताया था लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन, उसमें बताया था कि हमें incidence angle is always equal to reflected angle, angle of incidence is always equal to angle of reflection. तो ये चीज यहाँ पे कैसे निकालेंगे, तो देखो थोड़ा सा हम इस चीज को भी समझ लेते हैं। मैंने कहा कि ये कोई स्फीयर है, स्फीयर या पहले सिंपल तरीके से लो, मान लो कोई सर्कल है, राइट। ये सर्कल का क्या है, सेंटर ओ। अब अगर जो रेडियस होता है ना, सेंटर का, जो सर्कल का रेडियस होता है वो सरकमफ्रेंस पे कितना एंगल बनाता है। तो जैसे अगर यहीं पे कहें कि मैंने ये रेडियस ड्रॉ कर दिया ये, या ये रेडियस ड्रॉ कर दिया, ये रेडियस ड्रॉ कर दिया, कोई भी इसमें से हम रेडियस ले लें तो ये सारे के सारे रेडियस क्या होंगे, सरकमफ्रेंस पे परपेंडिकुलर होंगे। कैसे, तो यहाँ पे मान लो एक टेंजेंट मैं ऐसे ड्रॉ कर दूं इस पॉइंट पे, तो ये टेंजेंट है। आप जानते हो टेंजेंट और रे, रे, जो रेडियस होता है, टेंजेंट सर्कल का जो भी किसी भी सर्कल का जो टेंजेंट आपने मैथ्स में सीखा होगा सर्कल चैप्टर में कि जो टेंजेंट का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, जैसे टेंजेंट क्या होता है जो सर्कल को एक पॉइंट पे टच करे, उसी पॉइंट को अगर हम सेंटर से मिलाते हैं तो रेडियस आ जाएगा। तो जो रेडियस होता है वो टेंजेंट पे हमेशा क्या होता है, परपेंडिकुलर। जैसे इस पॉइंट पे मान लो ये रेडियस हमारा आ रहा है, तो अगर इसी पे हम टेंजेंट ड्रॉ कर दें, लो ड्रॉ कर दिया, तो फिर से क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर। और इसी तरीके से हम कह सकते हैं कि जो रेडियस होता है वो हमेशा सरकमफ्रेंस के क्या होता है, परपेंडिकुलर। मतलब कि अगर मैंने कहा कि ये Incidence Ray हमारा ऐसे ड्रॉ किया गया है, this is the point of incidence, यहाँ पे क्या है, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है। अब अगर हम कहें कि Reflected ray हमें पता नहीं है कि क्यों कहाँ से पास करेगी, तो क्या करेंगे, सबसे पहले हम परपेंडिकुलर Normal ड्रॉ करेंगे। और Normal के लिए मैंने क्या बताया था कंडीशन कि जो भी सरफेस होता है उसमें Normal कैसे ड्रॉ करते हैं, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस से परपेंडिकुलर होना चाहिए। Normal जो होता है वो सरफेस, जिस सरफेस पे लाइट इंसिडेंस हुआ है उस सरफेस के परपेंडिकुलर तो, तो होना ही चाहिए, लेकिन साथ ही साथ वो point of intersection, point of incidence से पास भी करना चाहिए। तो this is the point of incidence for this incidence ray, right. तो हम इसके परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे तो क्या करना है, बस रेडियस बना दो। तो ये एक स्फीयर का क्या होगा, पार्ट होगा। ऐसे एक स्फीयर का क्या होगा, ये किसी स्फीयर का इस तरीके से मान लो मैंने ले लिया, ठीक है, तो कुछ इस तरीके से मान लो उसका पार्ट होगा। अब यहाँ पे क्या करना कि ये पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है तो इस पे रेडियस मतलब कि Centre of curvature ये है, इससे हमें पॉइंट ऑफ इंसिडेंस को ज्वाइन बस करा देना है। तो ये मैंने लिया, इसको ऐसे ज्वाइन करा दिया, ठीक, आगे तक ऐसे बढ़ा दिया। तो ये जो लाइन आपको दिख रही है यही हमारी बेसिकली क्या हो जाएगी, Normal हो जाएगी। और ये जो एंगल यहाँ पे निकल के आएगा ये angle of incidence हो जाएगा। अब ये जो भी एंगल होगा उतने ही एंगल पे हमारी लाइट रे इधर की तरफ रिफ्लेक्ट होके जाएगी। तो ये हमेशा हमेशा ऐसा होता है कि अगर ये incidence ray parallel to Principal Axis होगी तो जो Reflected ray है वो हमेशा इसी पॉइंट से पास करेगी, और इसको हम क्या बोलते हैं, Focus. तो ये यहीं से पहला रूल निकल के आ जाता है। और ये जो मैंने बताया ना Normal वाला केस कि किसी कभी भी spherical mirror अगर हमें दे दे और उस पर Incidence Ray दे और हमें उसका बनाना हो क्या, Reflected ray, तो कुछ नहीं करना, Normal कहाँ से निकलेगा, बस उस पॉइंट ऑफ इंसिडेंस को आप Centre of curvature से ज्वाइन करा दो, तो वही लाइन हमारी क्या बन जाएगी, Normal. क्यों? क्योंकि अभी हमने बताया कि जो रेडियस होता है वो सरकमफ्रेंस के परपेंडिकुलर होता है, तो यहां से ये चीज हमारा निकल के आ जाएगा। तो पहला रूल हमारा concave mirror के लिए हो गया, कन्वर्जिंग मिरर के लिए पहला रूल हो गया। दूसरा डाइवर्जिंग के लिए, कॉन्वेक्स के लिए अगर बात करें तो कॉन्वेक्स में देखो ये लाइट रे हमारी गई, ये सरफेस पे फॉल हुई, this is the point of incidence. अब ये पॉइंट ऑफ इंसिडेंस अगर है तो हम क्या करेंगे, पहले Normal ड्रॉ करेंगे। Normal ड्रॉ करने का तरीका कि इसको हम Centre of curvature से मिला देंगे, तो ये हमने Centre of curvature से मिला दिया। अब इसको ऐसे आगे भी बढ़ा दिया जाएगा, कुछ इस तरीके से आ जाएगा, राइट। ये थोड़ा सा टिल्ट हो रहा होगा लेकिन मान चलो कि स्ट्रेट ऐसे कुछ आ जाएगा। अब यहाँ से ये जो एंगल है, this is angle of incidence. अब ये लाइट रे यहाँ पे इंसिडेंस तो हो गई, इधर का सरफेस हमारा पॉलिश्ड है तो लाइट रे इधर आएगी नहीं, इसलिए उतने ही एंगल पे यहाँ से ये क्या होगी, रिफ्लेक्ट होके ऐसे निकल जाएगी, राइट। अब ये रिफ्लेक्ट होकर निकल गई, इधर कहीं से आप देखोगे, यहाँ से देखोगे तो ऐसा लगेगा कि ये लाइट रे ऐसे दूर कहीं Principle Axis को कट कर रही है। और आपको पता है कि Convex mirror के केस में Incidence Ray जो पैरेलल टू Principle Axis होता है, तो जो उसका Reflected ray होता है वो अपीयर होता है Principle Axis को Focus पे कट करता हुआ, तो ये पॉइंट पे ये इंटरसेक्ट करता हुआ हमें अपीयर होगा। तो ये हमारा फर्स्ट रूल हो जाएगा कॉनकेव और कॉन्वेक्स का। कैसे याद रखना, if incidence ray is parallel to Principal Axis, इसके कॉनकेव के लिए if incidence ray is parallel to Principal Axis then Reflected ray cuts Principal Axis at Focus और Reflected ray passes through Focus of the Focus of the mirror. इसके लिए कॉन्वेक्स के लिए if incidence ray is parallel to Principal Axis then Reflected ray appear to cut Principal Axis at Focus. तो ये पहला रूल हो गया दोनों के लिए। सेकंड रूल की बात कर लेते हैं, तो जस्ट इनवर्स होगा फर्स्ट का। फर्स्ट का जस्ट इनवर्स, फर्स्ट का जस्ट इनवर्स मतलब फर्स्ट क्या कह रहा था कि जो Incidence Ray है ना वो पैरेलल टू Principle Axis थी, तो Reflected ray हमारा Focus से पास कर गया। अब इसका जस्ट उल्टा क्या होगा, Incidence Ray जो है वो हमारी क्या हो जाएगी, Focus से पास कर रही है। जैसे कि यहाँ पे दिस इज इंसिडेंट रे, अब ये Focus से पास कर रही है, तो इसका Reflected ray क्या हो जाएगा, Principle Axis के पैरेलल। अगर आप चाहो तो यहाँ पे भी ऐसे Normal बना सकते हो, तो Normal बना लिया। अब देखो यहाँ पे जब Normal बनाए थे तो ये एंगल हमारा Angle of incidence था, उतने ही एंगल पे निकल गया। यहाँ पे बनाए तो ये एंगल Angle of incidence हो जाएगा, तो ये पैरेलल वाला उसी के बराबर आएगा, तो ये हमारा आर हो जाएगा। तो ये पहले का जस्ट इनवर्स होता है हमारा सेकंड। पहला क्या कहता है, Incidence Ray अगर पैरेलल टू Principle Axis है तो Reflected ray Focus से पास करेगी। दूसरा क्या कहता है कि अगर Incidence Ray Focus से पास कर गई है तो Reflected ray parallel to Principal Axis हो जाएगी। कॉन्वेक्स में अगर जाएँगे तो कॉन्वेक्स का जो पहला था जस्ट उसका इनवर्स आ जाएगा सेकंड। कॉन्वेक्स का पहला क्या था कि Incidence Ray पैरेलल थी Principle Axis के, तो Reflected ray अपीयर हो रही थी Focus पे कट करती हुई। अब इसका इनवर्स क्या कहेगा कि Incidence Ray अगर Focus पे जाती हुई अपीयर हो, जैसे कि ये Incidence Ray यहाँ पे Focus पे जाती हुई अपीयर हो रही है, राइट, तो जो Reflected ray होगी वो पैरेलल टू Principle Axis हो जाएगी। तो दो रूल हो गए हमारे कॉन्केव और कॉन्वेक्स दोनों के लिए। थर्ड रूल की बात करते हैं। थर्ड में क्या होगा कि Centre of curvature से ही अगर हम पास करा दें, मतलब जो Incidence Ray है वो अगर Centre of curvature से पास करे, राइट, तो ऐसे समझो कि ये Centre of curvature से पास की तो this will be point of incidence. अब हम पॉइंट ऑफ incidence ये हो गया, तो अगर हमें इस पे Normal ड्रॉ करना हो तो क्या होगा? जब Normal ड्रॉ करना है तो इसका मतलब हमने सिखाया था अभी Spherical mirror में Normal कैसे ड्रॉ करेंगे, तो पॉइंट ऑफ incidence को Centre of curvature से मिला दो, तो मतलब ये वही वाला केस हो जाएगा जिसमें कि Angle of incidence क्या आ रहा था, जीरो डिग्री। जिन बच्चों को ये नहीं समझ में आया होगा वो लेक्चर वन में मैंने बताया है एक सिचुएशन जिसमें कि इस किसी सरफेस पे Incidence Ray जब नॉर्मली फॉल होती है तो क्या होता है, अभी उसमें क्या हो जाता है, एंगल आई जीरो हो जाता है। एंगल आई जीरो क्यों हो जाता है? क्योंकि एंगल जो Incidence Ray होता है वो हमारा कॉन्साइड कर जाता है Normal के साथ, और अगर आई जीरो हो गया तो आर की भी वैल्यू जीरो डिग्री हो जाएगी। अभी जिनको ये चीज़ नहीं समझ में आ रहा होगा वो इसके पहले वाले लेक्चर में जाके वो चीज़ देख सकते हैं, वहां पे मैंने पूरा उसका इमेज ड्रॉ करके समझाया है। अभी के लिए मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपको ये आता है, इसलिए मैं आगे कंटिन्यू करता हूँ, राइट। तो देखो Incidence यहाँ पे अगर Centre of curvature से ही Incidence अगर पास करेगी तो point of point of incidence ये होगा, और इस केस में एंगल आई की वैल्यू हमारी हो जाएगी जीरो डिग्री, और आई जीरो हो जाएगा तो आर की भी वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो डिग्री आ जाएगी। तो जो Reflected ray होगा वो रिट्रेस कर देगा उसी पाथ को, मतलब इधर से Incidence Ray गई, यहाँ पे स्ट्राइक की, फॉल की मिरर पे, मिरर पे फॉल होने के बाद रिफ्लेक्ट हुई और रिफ्लेक्ट होकर वापस उसी पाथ को रिट्रेस करते हुए आ गई। तो this is the third rule for concave mirror. Convex की अगर बात करें तो यहाँ पे भी वही होगा, बस अंतर ये होगा कि यहाँ पे एक Centre of curvature पे जाती हुई अपीयर हो रही होगी। If incidence ray appear to cut principal axis at center of curvature, then reflected ray retrace its path in this way. तो ये थर्ड रूल हमारा हो गया। फोर्थ रूल की अगर हम बात करें तो फोर्थ रूल में क्या हो जाएगा, इस तरीके से कुछ यहाँ पे से Incidence Ray जो है वो Pole पे जाके ऐसे फॉल हो रही है, राइट। मतलब जो Pole है वही हमारा क्या बन गया, पॉइंट ऑफ incidence बन गया। ये पॉइंट हमारा Pole है और यही हमारा क्या बन गया, पॉइंट ऑफ incidence बन गया इस Incidence Ray के लिए। तो मैंने क्या कहा कि पॉइंट ऑफ incidence अगर हमें मिल गया तो हम सरफेस के एक परपेंडिकुलर सरफेस के सरफेस पे Normal ड्रॉ करेंगे जो कि पॉइंट ऑफ incidence से पास करे। तो इस केस में हमें सिखाया क्या मैंने कि Spherical mirror में हमें Normal ड्रॉ करना होगा तो पॉइंट ऑफ incidence को Centre of curvature से मिला दो। तो यहाँ पे अगर ये Pole ही है हमारा पॉइंट ऑफ incidence, तो जो Centre of curvature अगर जब हम उससे मिलाएंगे तो ये Principal Axis ही तो आएगा। तो Principal Axis ही क्या बन जाएगा हमारा यहाँ पे, Normal बन जाएगा। क्या बन जाएगा, Normal. और जितने एंगल पे इधर Principal Axis के ऊपर Incidence Ray आई होगी उतने ही एंगल पे इधर की तरफ ये रिफ्लेक्ट होकर हमारा निकल जाएगा। कॉनके Convex mirror में भी सेम वही होगा, Principal Axis हमारा क्या बन जाएगा, Normal बन जाएगा, Principal Axis Normal बन जाएगा, ये Incidence Ray जितने एंगल पे गया है उतने ही एंगल पे Reflected ray इधर की तरफ आ जाएगा, राइट। तो these are the four rules, right. ये थंब रूल है, इन्हीं का यूज करके हम Ray diagram बनाएंगे। एक बार जल्दी से देख लेते हैं क्या क्या था रूल। तो देखो पहला रूल हमारा क्या था, फर्स्ट रूल जो था वो हमारा था कि जो इंसिडेंस कॉन्केव के लिए पहले चारों कॉन, अगर Incidence Ray parallel to Principle Axis है then reflected will cut Principle Axis at Focus. Convex के लिए if incidence ray is parallel to Principle Axis reflected ray appear to cut Principal Axis at Focus. Concave के लिए second, if incidence ray passes through Focus reflected ray become parallel to Principal Axis. Convex के लिए second, if incidence ray appear to cut Principal Axis at Focus then reflected ray become parallel to Principal Axis. Concave के लिए third, if incidence ray passes through centre of curvature reflected will retrace its path. Convex के लिए third, if incidence ray appear to cut Principal Axis at at centre of curvature then reflected ray retrace its path. Concave के लिए fourth, if incidence ray falls on pole, right, then Principal Axis behaves as Normal. दोनों के लिए ही ये कॉमन रहेगा। और उस केस में हमारा जितने एंगल पे इंसिडेंस ऊपर आया, क्योंकि लॉ यहाँ पे हम क्या लगा देंगे लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन, तो उसके अकॉर्डिंग उतने ही एंगल पे रिफ्लेक्टेड निकल के आ जाएगा, राइट। तो अभी तक हम ये समझ चुके हैं कि इमेज जो है वो जो Ray diagram है उसको बनाने के लिए कितने रूल्स यूज करने हैं और कैसे। ठीक, अभी हम इसे भी समझ चुके हैं कि मिनिमम दो रेज हमें चाहिए। तो जो चार रूल हमने बताया उसमें से कोई भी दो या एक ही को दो बार, राइट, हमें बस दो Reflected ray से मतलब है। अगर हमने जो सेलेक्ट किया है Incidence Ray उसका Reflected ray से इमेज बन रहा है तो ठीक है, नहीं तो फिर हम पेयर को चेंज करेंगे। जैसे मान लो अगर इमेज बनाना हो तो आप Principle Axis के पैरेलल ले लिए एक और एक Centre of curvature से पास कर दिए, लेकिन अगर Centre of curvature से पास करने पे इमेज ही नहीं बन रहा है तो फिर आप दूसरा कोई रूल लगाओगे। तो मैक्सिमम इसमें से कोई भी दो रूल हम दो रेज ले लेंगे, दो रूल का यूज करके, या एक ही रे को दो बार ले लेंगे, एक ही रूल का यूज करके दो बार। अभी समझेंगे किस तरीके से, जब बनाओगे तो और क्लियरिटी आएगी, राइट। तो स्टार्ट करने से पहले हम दो तीन चीजें और समझ लेते हैं। हम सबसे पहले बात करेंगे किसके बारे में, concave mirror के लिए Ray diagram की बात करेंगे। तो देखो अगर concave mirror की मैं बात करूं तो एक छोटा सा यहाँ पे concave mirror मैं ड्रॉ भी कर लेता हूँ। ये मैंने ले लिया एक concave mirror, राइट। कॉन्केव क्यों है, क्योंकि इसका आउटर सरफेस जो है this one is polished and inner surface this one is reflecting. तो ये हमारा कॉन्केव हो गया। This will be pole of the mirror. यहाँ कहीं मैंने Focus ले लिया और यहाँ कहीं Centre of curvature ले लिया। अब यहाँ पे Principle Axis पे हमें ऑब्जेक्ट को रखना है, राइट। तो Principle Axis पे ऑब्जेक्ट को रखना है तो हम इधर कहीं ऑब्जेक्ट को नहीं रख सकते। क्यों नहीं रख सकते? क्योंकि ये पॉलिश सरफेस है, इधर की तरफ रिफ्लेक्शन ही नहीं होगा। तो Principle Axis पे ऑब्जेक्ट को रखने का हमारे पास ऑप्शन क्या आया, यहाँ से लेके इधर इनफाइनाइट तक हम जा सकते हैं, राइट। मतलब पोल से इनफाइनाइट तक हम जा सकते हैं Focus Centre of curvature के थ्रू, राइट। तो देखो मान लो ये जो मिरर मैंने यहाँ पे लिया है, इस मिरर में जो मैंने Focal Length इसका लिया इस मिरर का, I just consider that focal length is 20 centimetre. ऐसा मैंने कंसीडर कर लिया कि 20 सेंटीमीटर इसका Focal Length है। चूंकि अभी 20 सेंटीमीटर ये जब आगे जाओगे साइन कन्वेंशन पढ़ोगे तो concave mirror में माइनस होता है, निगेटिव साइन होता है। अभी आगे मैं बताऊंगा, कंफ्यूज ना होना, बस अभी के लिए ये मान लो कि focal length is 20 centimetre, minus नहीं लिखा मैंने, मान लो ये, राइट। आगे हम साइन कन्वेंशन सीखेंगे जहां पे सीखेंगे कि कब माइनस होगा कब प्लस होगा, Focal Length कैसे नेगेटिव पॉजिटिव होगा, वो एक पूरा टॉपिक आएगा साइन कन्वेंशन, उसमें सीखने को मिलेगा।
तो मान लो मैंने कहा कि ये मिरर का जो Focal Length है दैट इज 20 सेंटीमीटर। अब ऑब्जेक्ट जो है ना, मैंने उसको सन ले लिया, मतलब यहाँ पे मिरर है हमारे पास, राइट। अब मैं इससे ऑब्जेक्ट किसको मान लिया, सन को मान लिया, तो इसका Focal Length 20 सेंटीमीटर है। अब इसके कंपेयर में यहाँ से सन तक का जो डिस्टेंस है that will be object distance. Mirror से ऑब्जेक्ट तक का डिस्टेंस इज ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। अब सोचो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस जो है इसके Focal Length के कंपेयर में क्या है, बहुत ही ज्यादा, यहाँ से सन बहुत ही ज्यादा डिस्टेंस पे है, राइट। तो जब ऐसा सिचुएशन होगा कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस Focal Length के कंपेयर में बहुत ही ज्यादा होगा, तो उसके लिए हम सीधा कह सकते हैं we can easily ignore focal length. सोचो कई थाउजेंड किलोमीटर के कंपेयर में हम 20 सेंटीमीटर को इग्नोर कर सकते हैं, राइट, इजीली कर सकते हैं। तो इस केस में हम क्या मान लेते हैं कि जो ऑब्जेक्ट है वो इनफाइनाइट डिस्टेंस पे रखा है। क्या रखा है, इनफाइनाइट डिस्टेंस पे रखा है, राइट। तो एक ऐसा डिस्टेंस जो इसके Focal Length कंपेयर में बहुत ही ज्यादा है, तो उसको मैंने मान लिया इनफाइनाइट। तो ऑब्जेक्ट को रखने का पोजीशन हमारा पहला क्या आ गया कि ऑब्जेक्ट को हम कहाँ रख सकते हैं, एट इनफाइनाइट। ये पहला पोजीशन है। इसके बाद दूसरा पोजीशन क्या हो सकता है कि इधर कहीं हम रख दें, यहाँ रख दें, यहाँ रख दें, यहाँ रख दें, यहाँ रख दें या यहाँ रख दें। इधर सी के पहले किसी भी पॉइंट पे हम रख रहे हैं, एक, अ, मेजर्ड या कंपैरेटिवली उसके ऑर्डर के रेंज में रख रहे हैं, तो ये हमारा सेकंड कैटेगरी आ जाएगा। इन सारे ही पॉइंट्स के लिए, सी के बाद हम किसी भी पॉइंट पे रखें, इन सारे ही पॉइंट्स के लिए एक कॉमन कैटेगरी हम यूज कर सकते हैं, क्या, बियॉन्ड सी, सी के बियॉन्ड, राइट। अब इसके बाद जैसे आप इस पॉइंट पे आ जाओगे, ठीक, तो ये एक यूनिक पॉइंट है, इसलिए हम इसको एक थर्ड कैटेगरी बना दिया एट सी। मतलब पहला पोजीशन ऑब्जेक्ट को रखने का हो सकता है इनफाइनाइट डिस्टेंस पे, दूसरा हो सकता है बियॉन्ड सी, तीसरा हो सकता है एट सी। चौथे पोजीशन की बात करें तो चौथा हमारा सी और एफ के बीच में, मैंने यहां रखा तो इसके लिए क्या बोलेंगे, बिटवीन c and f. यहां रखा है तो इसको भी बोल सकते हैं बिटवीन c and f, यहां रखा है तो भी बोल सकते हैं बिटवीन c and f. F के जस्ट पहले वाले पॉइंट तक अगर रखा है तो इसके लिए हम कैटेगरी क्या यूज कर सकते हैं, बिटवीन c and f। तो this is the fourth category जहां पे ऑब्जेक्ट को रखा जा सकता है। Centre of curvature और Focus के बीच में ढेर सारे पॉइंट्स होंगे, उनमें से किसी भी पॉइंट पे अगर ऑब्जेक्ट को रखा गया है तो उसके लिए हम क्या टर्म यूज करेंगे, between centre of curvature and focus. इसके बाद Focus फिर से एक यूनिक पॉइंट है, तो इस पे जब आ जाएंगे तो इसके लिए पोजीशन क्या हो जाएगा, एट f। फिफ्थ पॉइंट हो गया। सिक्स, अब F के बाद इधर कहीं भी रखा गया है ऑब्जेक्ट को तो देखो F और Focus, Focus और Pole के बीच में आ गया, तो इसके लिए हम पोजीशन क्या यूज कर सकते हैं, बिटवीन F and P। तो देयर आर टोटल 6 पोजीशंस जो कि हम ऑब्जेक्ट को जिसमें रख सकते हैं। रखने के लिए तो पॉइंट्स हमारे पास इनफाइनाइट है, राइट। इस Principle Axis पे ही हमें ऑब्जेक्ट को रखना है और Principle Axis पे ऑब-, ऑब-, की अगर बात करें तो उस पे इनफाइनाइट पॉइंट्स हैं, राइट। लेकिन उन प-, प-, पॉइंट्स को हमने कलेक्ट करके कैटेगरी बना दिया, तो टोटल हमारे पास 6 कलेक्शंस आ गए पॉइंट के।
पहला क्या हो गया, एट इनफाइनाइट, दूसरा बियॉन्ड सी, तीसरा आप इनफाइनाइट से मिरर की तरफ चलते जाओ, कैटेगरी आ जाएगा खुद ही। देखो सबसे पहले इनफाइनाइट, इनफाइनाइट के बाद बियॉन्ड सी, बियॉन्ड सी के बाद थोड़ा सा और पास गया तो एक यूनिक पॉइंट आया एट सी, सी के बाद गए तो सी और एफ के बीच में तो बिटवीन सी एंड एफ, थोड़ा सा और आगे गए तो एट एफ, थोड़ा सा और आगे गए तो बिटवीन एफ एंड पी। तो इस तरीके से सिक्स हमें पोजीशंस मिल गए जिनके लिए हमें रे डायग्राम सीखना है, राइट। तो क्या याद रखना, at F, beyond C, at C, between C and F, at F and between F and P. तो ये छह पोजीशंस हैं, इनके लिए हमें रे डायग्राम सीखना है। मतलब अगर सिक्स रे डायग्राम सीख गए तो concave mirror से आने वाले क्वेश्चन जो कि रे डायग्राम पे बेस्ड होंगे आप इजीली कर पाओगे, राइट। तो आगे प्रोसीड करते हैं, हम समझने की कोशिश करते हैं एक एक केस के बारे में। तो first case is when object is placed at infinite. हमने बताया कि ऑब्जेक्ट यहाँ पर जैसे Focal Length हमारा 20 सेंटीमीटर है और सन को हमने ऑब्जेक्ट कंसीडर कर लिया, तो उस केस में जो इमेज होगा, सॉरी इमेज नहीं, अभी ऑब्जेक्ट की ही बात करें तो जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस मतलब कि मिरर से ऑब्जेक्ट तक का जो डिस्टेंस है वो बहुत ही ज्यादा है, तो हम उस सिचुएशन को कर लेते हैं कंसीडर कि इनफाइनाइट डिस्टेंस पे है, राइट। इस केस में कुछ इमेज इस तरीके से बनेगा। अब इनफाइनाइट पे हमने ऑब्जेक्ट को रखा है तो यहाँ पे हम ये कंसीडर करते हुए चलेंगे कि हम उस पे वहां से आने वाली रेज को पैरेलल टू Principple Axis सीधा ले लेंगे। देखो मैंने बताया था कि मिनिमम दो रेज हमें चाहिए और मैंने ये कहा था कि इनमें से कोई भी दो रूल यूज कर लो या एक ही रूल को दो बार यूज कर लो अगर रे डायग्राम तुम्हारा बन पा रहा है तो। तो मैंने दोनों रेज को पैरेलल टू Principple Axis ले लिया, राइट। अब जब पैरेलल टू Principple Axis आ गई तो पहली रे आई, पहला रूल यहाँ पे लग गया, if incidence ray is parallel to principal axis, reflected ray pass through focus. Second ray is again parallel to principal axis, so it will pass through focus. तो ये Focus से पास कर गई। अब यहाँ पे तीन बातें, अब इमेज कहाँ, इमेज के पोजीशन की बात करें तो इमेज कहाँ बनता है, जहां पे इंटरसेक्टिंग Reflected रेज इंटरसेक्ट करती हैं। तो अगर मैं यहीं पे ऑब्जेक्ट की बात करूं तो object was placed at infinite, right. अब अगर इमेज की बात की जाए तो इमेज में तीन चीजें होती हैं। इमेज की जब बात की जाती है तो तीन बात यहाँ पे निकालते हैं। पहला क्या होता है, इमेज पोजीशन। पहला क्या होता है, इमेज पोजीशन। दूसरा क्या होता है, इमेज का नेचर। सेकंड क्या होता है, नेचर ऑफ इमेज। थर्ड जो होता है इमेज का साइज। ये तीन चीजें होती हैं। क्या, image position, image nature, image size. ये तीनों क्या है, तो पोजीशन का मतलब कि इमेज कहां पे बना है। जैसे पोल से ऑब्जेक्ट तक को मैंने बोला था ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, उसी तरीके से पोल से इमेज तक को बोलेंगे इमेज डिस्टेंस। लेकिन पोजीशन की जब बात करेंगे तो जैसे मैंने ऑब्जेक्ट के छह पोजीशन को बताया था, टोटल सिक्स पोजीशन बताया था कि at infinite, beyond C, at C, between C and F and at F, between F and P, ये सिक्स पोजीशंस ऑब्जेक्ट के लिए बताए थे। तो इमेज को भी हम उसी तरीके से कैटेगराइज करेंगे, मतलब सी और सी के बाद और एफ के पहले बना है तो उसके लिए बिटवीन सी एंड एफ कर देंगे, एफ पे बना तो उस तरीके से बता देंगे, तो ये हो जाएगा। तो पोजीशन हमें पता कैसे चलेगा, जहां पे Reflected रेज इंटरसेक्ट कर रही हैं।
उस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दो Principle Axis पे। ध्यान से बात समझना, सुनना, आगे जब रे डायग्राम बढ़ाऊंगा तो उसमें ये चीज आएगा और क्लियर होगा, तो सुनते चलना है। पोजीशन को फाइंड करने का तरीका क्या है कि जहां पे रिफ्लेक्टेड रेज इंटरसेक्ट की है तो point of intersection of reflected rays से एक Normal, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दो Principle Axis पे, बस। और जो परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है उसको जो छह कैटेगरी मैंने बताया उस कैटेगरी में आप देखो कि कहाँ कौन सी कैटेगरी में वो परपेंडिकुलर आ रहा है। जैसे आपने परपेंडिकुलर पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से ड्रॉ किया और वो सी और एफ के बीच में आ गया, तो आप इमेज का पोजीशन क्या बता दोगे, between C and F, alright. तो पहला पोजीशन निकालने का तरीका। दूसरा, नेचर का, नेचर के लिए क्या है, सीधा सा पोजीशन हो गया। नेचर का तरीका क्या है कि अगर रिफ्लेक्टेड रेज एक्चुअल में उस पॉइंट पे कट की है तो रियल, और रियल इज ऑलवेज इन्वर्टेड, तो आप लिख दोगे रियल एंड इन्वर्टेड। और रिफ्लेक्टेड रेज अगर कट करते हुए अपीयर हुई है तो अपीयर का केस हो गया, मतलब Virtual Image, वर्चुअल में अपीयर होता है। अगर रिफ्लेक्टेड रेज कट करते हुए अपीयर हुई है तो virtual image, and we know that virtual is always erect, तो आप वहां पे नेचर मेंशन कर दोगे वर्चुअल एंड Erect, दो चीजें हो गई। थर्ड, अब साइज कैसे बताएंगे, तो साइज के लिए ऑब्जेक्ट को मान लो ये ऐसे मिरर था, ऑब्जेक्ट को ऐसे Principle Axis के ऊपर रखा गया था, अब इसका जो इमेज बना वो ऐसे मान लो बन गया, तो आप ये जो Normal, जैसे यहाँ पे पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन था, यहाँ पे Incidence Ray इंटरसेक्ट की थी, यहाँ से आपने एक Normal ऐसे ड्रॉ कर दिया Principle Axis पे, तो इस Normal को कंपेयर करोगे इसके साइज से, ये हमारा बन जाएगा हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, ये बन जाएगा हाइट ऑफ इमेज। अगर इसके कंपेयर में ये छोटा है तो आप बोलोगे डिमिनिश्ड, अगर उसके बराबर है तो सेम साइज हो गया, या तो उससे जब दो चीजों को कंपेयर करते हैं, जैसे मैं कहूँ कि x है कोई नंबर और y कोई नंबर है, इन दोनों को कंपेयर करो तो क्या क्या हो सकता है, हो सकता है कि x is greater than y, या हो सकता है कि s is equal to y, या हो सकता है कि s is less than y। अरे इसके अलावा तीसरा केस होगा क्या? होगा ही नहीं। जब दो चीजों को कंपेयर करोगे तो या तो, या तो पहला वाला बड़ा होगा, या तो पहला दूसरा बराबर होगा, या तो पहला वाला दूसरे से छोटा होगा। इसके अलावा थर्ड केस हो, फोर्थ केस होगा ही नहीं कोई। तो उसी तरीके से जब इमेज साइज को आप कंपेयर करोगे तो या तो इमेज का साइज ऑब्जेक्ट से छोटा होगा, या तो ऑब्जेक्ट के बराबर होगा, या तो ऑब्जेक्ट के साइज से बड़ा होगा। कब क्या होगा ये एक एक करके हम आगे समझने वाले हैं, राइट। तो तीन मैंने क्या बताया, इमेज के बारे में हमें तीन बातें लिखनी होती है, तीन बातें हमें इस रे डायग्राम से तीन इंफॉर्मेशन निकल के आ जाता है। क्या क्या तीन इंफॉर्मेशन आता है? तो पहला आ जाता है इमेज का नेचर, दूसरा आ जाता है इमेज का पोजीशन, तीसरा आ जाता है इमेज का साइज। अब देखो एक एक करके, इमेज के पोजीशन के लिए मैंने तरीका क्या बताया कि पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से एक Normal ड्रॉ कर दो Principle Axis पे, वो देखो Normal किन पॉइंट्स के बीच में लाई कर रहा है, जो छह कैटेगरी बताई उसमें से किसके किस कैटेगरी में वो फॉल हो रहा है उसके अकॉर्डिंग पोजीशन बता दोगे। तो यहीं पे अगर हम पोजीशन की बात करें तो both reflected rays are cutting और intersecting at focus and that's why image position will be at focus at F, ये इमेज पोजीशन हो जाएगा। अब नेचर की बात करें तो इसके लिए मैंने बताया कि चेक करो कि रिफ्लेक्टेड रेज क्या एक्चुअल में कट कर रही है या कट करती हुई अपीयर हो रही है, और एक्चुअल में कट कर रही है तो रियल इमेज, और कट करती हुई अपीयर हो रही है तो Virtual Image। तो यहाँ पे एक्चुअल में कट कर रही है इसलिए क्या हो जाएगा, और रियल इमेज। और रियल इमेज हो गया तो we we basically know that real is always inverted, starting में ही समझा दिया था। तो यहाँ पे रियल एंड इन्वर्टेड ये दोनों बात को एक साथ आप लिखोगे तो रियल एंड इन्वर्टेड हो गया। अब साइज को कंपेयर करेंगे तो इसके लिए मैंने क्या बताया कि पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दो Principal Axis पे। यहाँ पे चूंकि पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन लाई कर रहा है Principal Axis पे, right, point of intersection principal axis पे ही लाई कर रहा है, तो परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे वो पॉइंट साइज ही तो आएगा, तो सीधे साइज क्या हो जाएगा, पॉइंट साइज क्या हो जाएगा, साइज पॉइंट साइज। तो ये पहला केस है concave mirror का जिसमें कि Ray diagram बनाना है। तो सीधे हमें क्या याद रख लेना है कि when object is placed at infinite then what will be image position, image will form at focus, nature, what will be nature, it will be real and inverted, and what will be size, it will be point size. अब जल्दी से हम आगे बढ़ते हैं सेकंड केस की तरफ। तो जो सेकंड केस है, अब उसमें पहले इन्फिनाइट पे थे, अब इन्फिनाइट से थोड़ा सा मिरर के पास में गए तो क्या हो गया, बियॉन्ड सी। अब जब बियॉन्ड सी होगा तो उस केस में Ray diagram कैसे बनाएंगे, तो फिर से दो रूल्स हमें यूज करना है, कोई भी या एक ही को दो बार यूज कर लें। तो ये आपके सामने कुछ ऐसा Ray diagram बन के आएगा। देखो जल्दी से इसको भी समझ लेते हैं। इसमें मैंने क्या बोला कि दो रेज, देखो हमेशा ऑब्जेक्ट के हेड से आप रेज सेलेक्ट करोगे, राइट, जैसे पीछे वाले में भी मैंने किया था। तो ये यहां से दो रेज हमने ले लिया। पहली जो रे है इसको मैंने पैरेलल टू Principal Axis करा दिया, रिफ्लेक्टेड ऑब्वियस सी बात है will will pass through focus, ये रिफ्लेक्टेड निकल गया। सेकंड में क्या करना कि मैंने फर्स्ट का इनवर्स मतलब सेकंड रूल लगा दिया, तो यहाँ पे इंसिडेंस पास कर रही है Focus से, रिफ्लेक्टेड क्या हो जाएगा, पैरेलल टू Principal Axis हो जाएगा, ऐसा हो गया। अब मैंने क्या बताया कि इमेज की जब भी बात की जाएगी तो इमेज के बारे में कितनी बातें हमें याद रखनी है, टोटल तीन बातें। Ray diagram से हमें इमेज की कितनी इंफॉर्मेशन निकल के आ जाते हैं, तीन। पहला क्या होता है, पोजीशन, दूसरा क्या होता है, नेचर, और तीसरा क्या होता है, size. Position, nature and size. Position को फाइंड करने का तरीका क्या बताया कि जहां पे इंसिडेंट रिफ्लेक्टेड रेज इंटरसेक्ट की है, जस्ट ड्रॉ और Normal from that intersecting point. तो यहां पे इंटरसेक्ट की थी लाइट रेज, जहां पे इंटरसेक्ट की वहां से हमने एक Normal ड्रॉ कर दिया, तो ये आ गया हमारा Normal. तो जो देखो Normal अब जो छह कैटेगरी था उसमें से कौन सा कैटेगरी में आया, तो सी और एफ के बीच में आया, तो इमेज पोजीशन सीधे क्या हो जाएगा, बिटवीन c and f। तो this will be image position. अब इसके बाद हमने इमेज पोजीशन निकाल दिया। अब इमेज के नेचर की बात करो तो देखो ये था ऑब्जेक्ट का हेड, ऑब्जेक्ट का हेड का यहाँ से आने वाली Incidence Ray यहाँ पे इंटरसेक्ट की है, तो जो इमेज बनेगा उसका हेड ही यहाँ पे बनेगा ना, राइट। तो यहाँ पे रियल तो है लेकिन वो इन्वर्ट भी हो गया, तो जो नेचर है चूंकि Reflected rays are actually cutting at this point, so nature will be real. तो रियल तो हो गया और रियल के साथ साथ क्या हो गया, इन्वर्टेड, तो ये नेचर हो गया।
राइट। अच्छा, अब साइज की बात करते हैं तो साइज देखो, ऑब्जेक्ट के कंपेयर में उस परपेंडिकुलर को कंपेयर करो, तो ऑब्जेक्ट के कंपेयर में जो परपेंडिकुलर हमने ड्रॉ किया था Principle Axis पे point of intersection of Reflected rays से, वो बहुत ही छोटा आ रहा है, तो साइज के लिए क्या लिख देंगे हम, स्मॉलर लिख सकते हैं या डिमिनिश्ड लिख सकते हैं, राइट। तो ये हो जाएगा हमारा सेकंड केस। फर्स्ट केस में क्या था, when object was placed at infinite, image was formed at focus, image, uh, was real and inverted and image was point size, right? When object in second case, when object is placed beyond C, image is fo-, uh, formed between C and F, image is real and inverted and size of image is diminished. अब देखो इसके अलावा अभी टोटल मैंने छह केस बताए थे, दो केस हमने डिस्कस कर दिए। मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि अभी स्क्रीन को पॉज कर दो, वीडियो को रोक दो और बाकी के जो चार केस हैं जिसमें कि ऑब्जेक्ट को हम कहाँ रखेंगे, Centre of curvature पे रखेंगे, Centre of curvature और Focus के बीच में रखेंगे, Focus पे रखेंगे और Focus और Pole के बीच में रखेंगे। ये टोटल फोर केस आएगा, ठीक। ये जो चार केस आपके सामने अभी बचा हुआ है, I want कि आप स्क्रीन को पॉज करो, वीडियो को मत देखो अभी, और चारों केस का अपने अकॉर्डिंग आप ट्राई करो, एक एफर्ट लगाओ बनाने का कि उन चार केस में रे डायग्राम कैसे बनेगा, राइट। इसके बाद फिर हम भी समझाएंगे, उसके बाद आपको और थोड़ी सी क्लियरिटी आएगी जब आप एक बार खुद का दिमाग यूज करोगे। कैसे यूज करना है उसमें अपना माइंड, जो मैंने चार रूल बताए थे उसमें से कोई भी दो रूल जहां जो वहां पे अप्लाई हो सके। अब देखो यहाँ पे मैंने एक, अ, रूल जैसे था कि पॉइंट Centre of curvature से लाइट रे पास करे, तो वो हमने नहीं लिया, ठीक है। आप उसका भी मतलब जो भी आपको समझ में आए उसका यूज करके आप यहाँ पे बनाने की कोशिश करो, राइट। चलो मैं उम्मीद करता हूँ कि तुम लोगों ने बनाने की कोशिश की होगी। अब हम समझते हैं थर्ड केस। थर्ड केस में ऑब्जेक्ट को कहाँ रखेगा, Centre of curvature पे रख दिया। अब जब ऑब्जेक्ट को Centre of curvature पे रख दिया तो कैसा इमेज बनेगा, कुछ इस तरीके से बन के आएगा, राइट। हमने क्या किया, सबसे पहले एक Incidence रे ले लिया पैरेलल टू Principle Axis, क्या ले लिया, parallel to Principal Axis, this one, और दूसरा ले लिया Incidence Ray जो प्रिंसिपल जो Focus से पास कर रहा है, राइट। तो दोनों ही यहाँ रिफ्लेक्शन के बाद देखो एक और चीज यहाँ पे, इसमें तुम्हें एक चीज समझ में आ रहा होगा कि दोनों Incidence Ray एक साथ ट्रेवल कर रही हैं, राइट। ये नहीं कि पहले Incidence Ray एक चला गया फिर दूसरा जा रहा है, नहीं, एक साथ देखो ऐसे ट्रेवल करते हुए जा रही है और आके यहाँ पे इंटरसेक्ट कर गई। जहां पे इंटरसेक्ट कर गई वहां से हमें एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देना था Principle Axis पे, तो मैंने ऐसे परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया। अब ये चूंकि इसके इस पॉइंट से Incidence Ray आई थी तो इसका देखो हेड जो बनेगा वो इधर नीचे बन गया, राइट। तो इस केस में अगर हम इमेज की बात करें कि इमेज से कितने इंफॉर्मेशन मिलेंगे, तो फिर से वही चीज, तीन बातें हमें पता चलेंगी इमेज से। सबसे पहले पोजीशन पता चलेगा, फिर पता चलेगा नेचर, और उसके बाद पता चलेगा साइज। अगर पोजीशन की बात करें तो when object is placed at C, image is also formed at same point, that is C. And what is the nature of image? तो it is again real and inverted, real and inverted. अब जो साइज है वो क्या है, सेम साइज, जो ऑब्जेक्ट की साइज, इमेज का जो साइज यहाँ पे निकल गया आ गया वो ऑब्जेक्ट के साइज के बराबर आ गया, तो सेम साइज हो गया। तो ये हमारा थर्ड केस हो गया। ठीक, थोड़ा सा स्पीड बढ़ाते हैं, जल्दी खत्म करते हैं। अगर हम बात करें Centre of curvature और Focus के बीच में ऑब्जेक्ट को रख दिया जाएगा तो क्या होगा, तो कुछ इस तरीके से इमेज बन के आ जाएगा। फिर से हम दो रेज का सिलेक्शन कर लेंगे। अब दो रूल्स आपको वही ध्यान से याद रखना है। देखो स्टार्टिंग से पहले वाले केस में मैंने दो रूल जो लगाए थे वो एक ही रूल को दो बार रिपीट किया था, बोथ रेज और पैरेलल टू Principle Axis. और उसके बाद से मैं वही दो रूल सेम यूज कर रहा हूँ, एक ray parallel to Principle Axis जा रही है, दूसरी Focus से पास करा दे रहा हूँ। यहाँ पे भी वही चीज करूंगा, एक incidence ray parallel to Principle Axis चली गई, दूसरी हमारी Focus से निकल गई, इस तरीके से। तो दोनों यहाँ कहीं आके इंटरसेक्ट कर गई, राइट। अब इसको मैंने ज्वाइन करा दिया Principle Axis पे, ऐसे एक Normal ड्रॉ कर देंगे। इसका ये हेड मान लो ये था, तो इमेज जो बन के आया उसका हेड यहाँ पे आएगा। अब यहाँ पे फिर से इमेज की बात करें तो इमेज का पोजीशन क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे बियॉन्ड सी आ रहा है, सी के से आगे है तो बियॉन्ड सी हो गया image position. When object is placed between C and F, तो इमेज कहाँ बना, बियॉन्ड सी। नेचर तो एक्चुअल में इंटरसेक्ट की तो रियल, और साइज क्या है तो आप देख सकते हो ये हमारा ऑब्जेक्ट का साइज है और ये हमारा इमेज का साइज है। ऑब्वियस सी बात है image is larger as compare to object, so simply we can write image is enlarged, right. Third, next case की बात करते हैं, ऑब्जेक्ट को कहाँ रखा, Focus पे। तो इस केस में कुछ इस तरीके से आ जाएगा इसका Ray diagram. आप क्या किए, पहला रे ले लिए वही same parallel to Principal Axis, दूसरा, दूसरा आपने चेंज किया Pole से पास करा दिया यहाँ पे, राइट। अब यहाँ पे देखो हम Focus से पास कैसे कराते हैं, अगर यहाँ से कराते तो वो हमारा हेड से जाता ही नहीं, राइट। यहाँ पे या तो हम ऐसे करा, कराते या तो ऐसे कराते, राइट। तो इन दोनों केस में हमारा एक रे तो ऐसे जा रहा है इसके हेड से, लेकिन दूसरा इसके टेल से जाने लगा, तो हमें हेड से ही पास करते हुए दोनों रेज लेने थे, राइट। तो इसलिए मैंने एक रूल ये लगाया, दूसरा फोर्थ वाला लगा दिया Pole से। तो देखो जो पैरेलल टू Principle Axis जा रही है राइट रे, वो क्या की इधर Focus से कट करते हुए निकल गई, राइट। ये दूसरा हमने ले लिया कि Pole पे गई है इस तरीके से, तो जो Pole पे गई है वो हमारी उतने ही एंगल पे इधर की तरफ निकल के आ जाएगी, Principle Axis हमारा Normal का काम करेगा यहाँ पे। तो ये जो दोनों रेज हैं रिफ्लेक्टेड, ये दोनों देखो इनके बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस आप किसी भी पॉइंट पे निकाल लो, ये, ये हमेशा क्या रह रहा है, सेम। इसका मतलब क्या है कि ये दोनों rays parallel to each other है, right, both rays are parallel to each other. मतलब कि Reflected rays दोनों ही पैरेलल है एक दूसरे के, और जब दो रेज ऐसे पैरेलल होती हैं तो वो इंटरसेक्ट नहीं करती, राइट। तो ऐसा हम यहाँ पे कंसीडर कर लेंगे कि इसको इनफाइनाइट तक अगर हम ले गए, ये इनफाइनाइट तक ऐसे ही पैरेलल रेज चली जाएंगे, तो हम ऐसा कंसीडर कर लेते हैं कि ये कहीं इनफाइनाइट पे इंटरसेक्ट करेंगे। चूंकि हम इनफाइनाइट पे जा ही नहीं सकते, इनफाइनाइट पे क्या हो रहा है हमें पता ही नहीं है, तो ऐसा हम कंसीडर कर लेंगे कि ये इनफाइनाइट पे इंटरसेक्ट करेंगी, और इसलिए जो इमेज यहाँ पे आएगा वो उसका पोजिशन क्या बन जाएगा, तो एट f ये बन जाएगा। जो नेचर होगा वो क्या हो जाएगा, रियल एंड इन्वर्टेड हो जाएगा, और जो साइज आएगा वो हमारा ऑब्जेक्ट के कंपेयर में क्या आ जाएगा, इनलार्ज्ड आ जाएगा। तो ये तीन बातें यहाँ भी इमेज के लिए निकल गई। लास्ट केस की बात करते हैं, when object is placed between F and P।
राइट। अब Focus और Pole के बीच में ऑब्जेक्ट को रख देगा तो क्या होगा, तो समझते हैं जल्दी से उस केस को भी। कुछ इस तरीके से इमेज बन के आएगा। This case is very important case for concave mirror. This is the only case in which image is formed, virtu-, virtual image is formed. But इसके अलावा जो पांच केस हमने डिस्कस किया उन पांचों ही केस में सिमिलरिटी क्या थी कि all those, uh, images were real and inverted, and this is the only case in which image is virtual, right. तो देखो इसका इमेज कैसे बनेगा। एक रे मैं वही करूंगा, पैरेलल टू Principle Axis ले लिया और दूसरा ऐसे देखो Focus से पास कराया, ठीक, यहां से ऐसे जा रहा है Focus से, तो जो Focus से जा रहा है वो पैरेलल हो जाएगा Principle Axis के, कुछ इस तरीके से। देखो ये Focus से गया पैरेलल हो गया, और दूसरा जो पैरेलल जा रहा है वो Focus से ऐसे निकल जाएगा। तो देखो दोनों रेज हमारी जा कैसे रही है, ये ऐसे गई और ऐसे Focus से निकल गई, दूसरी ऐसे जा रही है ऐसे, और ये पैरेलल Principle Axis के हो गई। अब दोनों रेज को देखो इधर की तरफ जैसे हम जा रहे हैं तो इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो क्या हो रहा है, पहले कम है फिर धीरे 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 बढ़-, बढ़ते जा रहा है। मतलब इस इधर की तरफ कहीं भी ये इंटरसेक्ट करने की प्रोबेबिलिटी जीरो, क्योंकि उधर की तरफ हम जा रहे हैं तो रेज कैसे जा रही है, ऐसे जा रही है, उनके बीच का डिस्टेंस बढ़ते जा रहा है, राइट। तो अगर हम यहाँ कहीं से देखेंगे तो ये दूर इधर कहीं अगर हम बढ़ा दें तो ये रेज ऐसे इंटरसेक्ट करते हुए हमें अपीयर हो रही होंगी मिरर के पीछे साइड में। तो यहाँ कहीं ये कट करते हुए अपीयर हो गई, तो जिस पॉइंट पे कट करती हुई अपीयर हो गई उस पॉइंट से हम एक Normal ड्रॉ कर देते हैं Principle Axis पे। ये हेड से निकला था तो इसका हेड का इमेज यहाँ बन जाएगा, राइट। तो अब यहाँ पे हम इमेज के कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो इमेज की कैरेक्टरिस्टिक क्या निकल के आएगी, तो तीन ही चीज हमें इमेज के बारे में पता चलता है Ray diagram से, क्या क्या, पहला पोजीशन, दूसरा नेचर, और तीसरा जो होता है वो पता चलता है साइज का। तो अगर यहाँ पे हम इमेज के पोजीशन की बात करें तो इमेज का पोजीशन क्या आ रहा है, बिहाइंड द mirror, राइट। ये हमारा इमेज पोजीशन हो गया। इसके नेचर की बात करें तो देखो ध्यान से, यहाँ रेज इधर की तरफ पॉलिश्ड सरफेस है, राइट, ये सरफेस हमारा पॉलिश्ड है, ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, तो पॉलिश्ड सरफेस की तरफ रेज जा ही नहीं सकती। तो वहां पे हम क्या करते हैं, डॉटेड लाइन से रेज को रिप्रेजेंट करते हैं, बात नंबर एक। और जो इमेज भी होगा ना उसको भी आप रिप्रेजेंट करोगे ऐसे डॉटेड लाइन से, राइट। और इसीलिए मैंने इधर की तरफ जाने वाली रेज को ऐसे डॉट दिखाया है इस तरीके से, क्लियर है। सॉलिड हम लाइन ड्रॉ कर रहे थे इमेज के लिए जो रियल बन रहा था, वर्चुअल में डॉट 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 करके दिखाएंगे इस तरीके से, राइट। तो जो नेचर आया ऑब्जेक्ट का वो क्या आया, रेज जो है रिफ्लेक्टेड वो अपीयर हो रही है कट करते हुए, इसीलिए जो नेचर आएगा वो क्या आ जाएगा, virtual and virtual is always erect, तो वर्चुअल एंड Erect हो जाएगा। और अगर साइज की बात करूं मैं तो यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट इमेज का जो साइज है वो ऑब्जेक्ट के कंपेयर में क्या है, इनलार्ज्ड है, तो सीधे साइज क्या हो जाएगा, इनलार्ज्ड। तो this is the only case in which Virtual image is formed and we are we now know that virtual image is always erect. तो Erect बनेगा, वर्चुअल बनेगा, concave mirror Erect और Virtual image बनाएगा कब, जब ऑब्जेक्ट हमारा Focus और Pole के बीच में होगा। और ध्यान से एक चीज याद रखना कि जो इस केस में वर्चुअल बनता है वो ऑब्जेक्ट के कंपेयर में उसकी साइज क्या होती है, ज्यादा। तो ये छह मैं जो छह पोजीशंस थे ऑब्जेक्ट के इमेज को बनाने के लिए concave mirror के, वो अभी हम समझ चुके हैं, राइट। पहला केस था इनफाइनाइट, उस केस में इमेज हमारा कहाँ पे बना था, Focus पे, कैसा था, रियल इन्वर्टेड पॉइंट साइज। दूसरा केस था हमारा ऑब्जेक्ट बियॉन्ड सी, तो इमेज कहाँ पे बन रहा था, बिटवीन c and f बन रहा था, रियल इन्वर्टेड और स्मॉलर डिमिनिश्ड। तीसरा था when object was at centre of curvature, image कैसा बन रहा था, तो इमेज हमारा बन रहा था at centre of curvature, real inverted and same size. चौथा केस था हमारा जब ऑब्जेक्ट को हमने बिटवीन c and f रखा, इमेज कहाँ बना, बियॉन्ड सी, कहाँ बना, बियॉन्ड सी, कैसा बना, तो रियल इन्वर्टेड इनलार्ज्ड, राइट। मतलब इनफाइनाइट पे आए तो पॉइंट साइज था, थोड़ा सा और मिरर के पास आए, थोड़ा बढ़ा, और पास आए, सेम साइज का हो गया, और बिटवीन c and f हमने रख दिया ऑब्जेक्ट को, तो जो इमेज था वो और दूर गया, लेकिन साइज क्या हुई, बढ़ गई। फिर हमने पांचवा केस देखा ऑब्जेक्ट का, पांचवें केस में ऑब्जेक्ट को कहाँ रखा था, एट f, इमेज कहाँ बना, तो इनफाइनाइट पे, कैसा था, रियल इन्वर्टेड इनलार्ज था और साइज बढ़ गया। छठवां केस जब हम f और p के बीच में रखे तो this was the special case, इस केस में हमारा इमेज बिहाइंड द मिरर बना, वर्चुअल बना, Erect बना, इनलार्ज्ड बना, right. Now we are going to discuss image formed by convex mirror. अब Convex mirror में भी हम जितने भी Principal Axis पे हम ऑब्जेक्ट को रखेंगे, Principal Axis पे इनफाइनाइट पॉइंट्स हो सकते हैं रखने के लिए, तो हम जल्दी से जरा समझ लेते हैं कि कितने पोजीशंस यहाँ पे हो जाएंगे। जैसे इधर की तरफ हमने क्या कर दिया, पॉलिश कर दिया, और ये हमारा क्या हो गया, Pole हो गया। यहाँ कहीं हमारा होगा Focus, यहाँ कहीं होगा Centre of curvature. अब सोचो, हाँ, <clears throat> जो मिरर का Focus है, Centre of curvature है, ये जो पॉइंट्स जिस साइड में है उस साइड में हम ऑब्जेक्ट को रख ही नहीं सकते, because that side is polished and this one is reflecting, right. So we have only option to put object in this side, right. हम इधर ही कहीं रखेंगे ऑब्जेक्ट को इस तरीके से, ऐसा कहीं रखने का। तो अब ऑब्जेक्ट को रखने के पोजीशंस की अगर हम बात करें तो कैसे कर सकते हैं, एक तो हो सकता है नियर द मिरर, ठीक है, यहाँ कहीं हमने यहाँ रख दिया इसके पास में, मतलब एक मेजर डिस्टेंस पे। और दूसरा क्या हो सकता है, इनफाइनाइट डिस्टेंस पे। इधर इस कॉन्वेक्स में ये नहीं होगा कि बिटवीन c and f, क्योंकि बिटवीन c and f चलो मान लो यहाँ रखोगे ऑब्जेक्ट, इमेज ही नहीं बनेगा, एट सी इमेज ही नहीं बनेगा, एट f नहीं बनेगा, बियॉन्ड सी नहीं बनेगा, इस साइड में इमेज ही नहीं बनेगा because that this side is polish. तो हमारे पास ऑप्शन क्या बचा, दो, दो पोजीशंस, मतलब जितने भी पोजीशंस हैं ऑब्जेक्ट को रखने के लिए, जितने भी पॉइंट्स पे हम ऑब्जेक्ट को रख सकते हैं, उनको अगर कैटेगराइज करें तो दो कैटेगरी मिलके आ जाएगा। यहाँ पे पहला क्या हो जाएगा इनफाइनाइट, दूसरा क्या हो जाएगा बियॉन्ड, नियर द मिरर। पहला हो जाएगा इनफाइनाइट, दूसरा हो जाएगा नियर द मिरर। तो अब इसमें रे डायग्राम कैसे बनाएंगे, तो चलो पहले केस की बात करते हैं, when object is placed at infinite, right. तो उस केस में जो मैंने कॉन्केव में किया था, रेस को पैरेलल टू Principal Axis ले लेंगे, तो एक रे ये हो गया, एक रे ये, दो ले लिया।
एक रे ये ले लिया और एक रे ये, चार ले लिया। चारों में एक सिमिलरिटी क्या है, this four rays are parallel to Principle Axis. अब ये हमारी जो पहली रे है वो रिफ्लेक्ट होकर इधर गई, दूसरी रे इधर चली गई, तीसरी हमारी इधर आ गई, चौथी हमारी ये आ गई, चारों रेज हमारी रिफ्लेक्ट होके आ गई। अब देखा जाए इधर कहीं से तो चारों को हम अगर पीछे की तरफ बढ़ाएँ तो यहाँ कट करती हुई Focus पे अपीयर हो जाएगी। अभी कॉन्वेक्स के लिए रूल क्या बताया था, इफ पहला rule, if incidence ray is parallel to Principle Axis then Reflected ray appear to cut Principle Axis at Focus. We are using the same rule, first rule, right. तो इस केस में अगर हम इमेज की बात करें तो इमेज का जो पोजीशन है वो क्या है, एट f. दूसरा इमेज के साइज की बात करें तो क्या है, पॉइंट साइज, जैसा कि कॉनकेव में मिला था। लेकिन नेचर की बात करें तो यहाँ पे virtual and erect, virtual and erect है, वर्चुअल एंड Erect है यहाँ पे नेचर, राइट। तो ये पहला केस हो गया Convex mirror के लिए। Convex mirror के सेकंड केस की बात कर लेते हैं, when object is placed near the, पहले हम इनफाइनाइट पे रखे, अभी Convex mirror के पास में रख रहे हैं, तो कुछ इस तरीके से इसका इमेज बन के आ जाएगा, राइट। अब यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, दो रेज को हमें लेकर चलना है, तो पहली रे हमने ले ली ऐसे पैरेलल टू Principle Axis, तो जो पैरेलल टू Principle Axis थी वो हमारी Focus पे कट करती हुई अपीयर हो जाएगी, तो इस तरीके से आ गई, ये पीछे की तरफ इधर बढ़ा दिया ऐसे कट करती हुई। दूसरा हम ले ले रहे हैं Centre of curvature पे ऐसे जाते हुए। अब देखो इस साइड में इधर की तरफ, मतलब पॉलिश सरफेस के बाद जितनी भी आप रेज ड्रॉ करोगे वो सारी डॉटेड लाइन होनी चाहिए, ध्यान रखना इस बात का, क्योंकि यहाँ पे रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, यहीं से लाइट रे हमारी रिफ्लेक्ट होकर आ गई, उधर रेज ही नहीं गई है, इसलिए हम उधर डॉट लाइन से दिखाते हैं, सॉलिड लाइन से नहीं ड्रॉ करेंगे। तो जो Centre of curvature पे जाती हुई अपीयर होगी तो वो रिट्रेस कर देगी अपने पाथ को, और दोनों लाइट रे यहाँ पे कट करती हुई अपीयर हो जाएगी इस पॉइंट पे। इस पॉइंट से हम परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देंगे Centre of curvature Principle Axis पे, तो हमें मिल जाएगा इमेज। मतलब जब ऑब्जेक्ट हमारा ये है इसका साइज और इमेज का साइज देखो तो ये है, ऑब्जेक्ट हमारा, ऑब्जेक्ट के कंपेयर में इमेज क्या है, डिमिनिश्ड है, राइट। लेकिन नेचर क्या है, वर्चुअल। और देखो ये Principle Axis के इसके हेड से यहाँ से रेज जा रही थी तो इसका हेड का इमेज यहाँ बनेगा, मतलब Principle Axis के ऊपर ही बना, तो वर्चुअल है और क्या है, Erect. तो यहाँ पे अगर बात करें हम इमेज की, तो इस केस में जो इमेज का पोजीशन आ रहा है वो क्या आ रहा है, between P and F. Image का जो नेचर आ रहा है वो क्या आ रहा है, वर्चुअल एंड Erect. क्या आ रहा है, वर्चुअल एंड Erect. इमेज का जो साइज आ रहा है वो क्या आ रहा है, as compare to object size is diminished, right. तो ये ही दो केस थे हमारे Convex mirror में, और इन दोनों का रे डायग्राम हम सीख चुके हैं। मतलब अभी तक मैं बात करूं तो हम सीख चुके हैं क्या क्या कि रे डायग्राम बनाने के लिए किन रूल्स का यूज करना होता है, और दूसरा हम ये सीख चुके हैं कि रे डायग्राम जब हम concave mirror से बनाएँगे तो छह केस होंगे, छह केस में जो पाँच केस स्टार्टिंग से थे उस केस में हमारा रियल इन्वर्टेड इमेज बन रहा था, और जो सिक्स्थ केस, केस था जिसमें कि ऑब्जेक्ट को हमने रखा था बिटवीन f एंड p, मतलब Focus और Pole के बीच में, उस केस में हमारा इमेज बिहाइंड द मिरर बना था। कॉनकेव की बात कर रहा हूं, वहां पे इमेज बिहाइंड द इमेज, और वहां पे इमेज बिहाइंड द मिरर बना था, और इमेज जो था वो वर्चुअल और Erect था।
राइट। कॉन्वेक्स की बात करूं मैं तो कॉन्वेक्स में हमें टोटल बस दो ही केस थे, पहला जब ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पे था, दूसरा जब ऑब्जेक्ट नियर द मिरर था। और इन दोनों ही केस में इमेज हमारा कैसा बना, वर्चुअल बना। कैसा बना, वर्चुअल बना, राइट। तो इतनी बातें हम सीख चुके हैं। अब थोड़ा सा हम एक और चीज समझने की कोशिश करते हैं कि जब हम कॉन्केव के केस में ऑब्जेक्ट को हम मूव कराएंगे किधर की तरफ, ऑब्जेक्ट को जब हम मूव कराएंगे मिरर की तरफ तो क्या-क्या चेंजेज आते हैं, जरा इस चीज को भी हम समझने की कोशिश करते हैं। चलो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि ये मैंने एक concave mirror लिया है, राइट। ये concave mirror है, इसका ये पीछे वाला साइड पॉलिश्ड है और ये वाला साइड रिफ्लेक्टिंग है। अब इसका देखो ये दिख रहा है हमें Focus, ये हमारा यहाँ पे Focus दिख रहा है, ये Focus, Focus को मैं फिक्स कर देता हूँ टू पे, माइनस टू पे, राइट। अभी मैंने मेरा Focus जो है वो कहाँ पे, ये पॉइंट, ये कोऑर्डिनेट पे ये जो दिख रहा है टू, यहाँ पे हमने Focus को रख दिया, राइट। अभी ये है हमारा इमेज ऑब्जेक्ट, ये हमारा क्या है ऑब्जेक्ट, और यहाँ पे ये जो दिख रहा है ये है हमारा क्या इमेज, राइट। अब देखो पहला केस था जब ऑब्जेक्ट हमारा इनफाइनाइट पे था, बहुत ज्यादा डिस्टेंस पे। दूसरा केस, अब ऑब्जेक्ट को मैं थोड़ा सा पास लेके आया ऐसे बियॉन्ड। अच्छा एक चीज और, जब इसका Focal Length है क्या टू, अरे टू पे Focus रखा गया तो Focal Length हो जाएगा टू। जब Focal Length हमारा टू है तो इसका मतलब क्या है कि जो ऑब्जेक्ट, जो Focal Length हमारा टू है मतलब कि जो Radius of curvature आएगा वो फोर आएगा। तो यहाँ पे Centre of curvature देखो सीसी जो लिखा है ये हमारा Centre of curvature है और ये हमारा है Focus, राइट। अब देखो बियॉन्ड, बियॉन्ड सी हमने रखा है, यहाँ पे बियॉन्ड सी मतलब कि सिक्स पे रखा है, तो फोर फोर अगर ये सेंटीमीटर में मान लो है तो four centimetre was our radius of curvature, four centimetre पे Centre of curvature मिल गया। तो फोर के बियॉन्ड कहीं भी रखे, मतलब ये देखो ये Centre of curvature है, इसके आगे मैं इधर कहीं भी रखूंगा तो ये पोजीशन क्या होगा हमारे लिए बियॉन्ड सी। अब देखो जैसे बियॉन्ड सी रखा हूं, यहाँ रखा हूं तब भी इमेज हमारा Focus और Centre of curvature के बीच में बन रहा है। ये है हमारा इमेज, ये टू और फोर के बीच में बन रहा है, मतलब between centre of curvature and focus के बीच में बन रहा है। अब देखो अभी मैं यहाँ धीरे धीरे ले जा रहा हूँ तो भी अभी बिटवीन सी एंड एफ ही है। जैसे जैसे, अच्छा एक चीज और नोटिस करना, ऑब्जेक्ट को जैसे जैसे मैं मिरर के पास ले जा रहा हूँ इमेज मिरर से दूर जा रहा है, पता चल रहा है ये चीज। ऑब्जेक्ट को जैसे जैसे मैं मिरर के पास ले जा रहा हूँ इमेज मिरर से दूर जा रहा है। देखो ऑब्जेक्ट को जैसे जैसे पास ले जा रहा हूँ इमेज मिरर से दूर जा रहा है, ऐसे ऑब्जेक्ट को पास ले जा रहा हूँ इमेज मिरर से दूर जा रहा है। क्लियर हो रही बात? ऑब्जेक्ट Principle Axis के ऊपर वाला है, Principle Axis के नीचे हमारा इमेज है। देखो object is moving towards the mirror and image is going away from the mirror. It's very simple, right. अब यहाँ पे एक चीज और नोटिस करो, ऑब्जेक्ट का साइज कांस्टेंट हम रखते हैं, इमेज का साइज देखना। जैसे जैसे ऑब्जेक्ट मिरर की तरफ जा रहा है इमेज मिरर से दूर जा रहा है और इमेज का जो साइज है वो धीरे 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 देखो क्या हो रहा है, इंक्रीज कर रहा है। क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है। और जैसे ही हम ये Centre of curvature पे आए, ऑब्जेक्ट के साइज के बराबर इमेज का साइज हो गया और इमेज भी हमारा Centre of curvature पे ही बना है। अब हम देखो बिटवीन c and f गए तो इमेज हमारा बियॉन्ड सी चला गया और ऑब्जेक्ट के साइज से ज्यादा हो रहा है, देखो ज्यादा हो गया इमेज का साइज। अब हम जब एफ पे गए, ये एफ लाइट रेज, ये Reflected ray, light rays parallel हो गई, मतलब इन्फिनाइट पे इमेज बनेगा। एफ से हम थोड़ा सा अब आगे गए तो देखो ये, ये Virtual Image ये आ गया, बिहाइंड द mirror बन रहा है और कैसा बन रहा है, वर्चुअल, और इमेज ऑब्जेक्ट के कंपेयर में क्या है, ज्यादा है। तो ये हमारा केस। अब यहाँ पे इंफॉर्मेशन कितनी चीज कॉन्केव में निकल के आ रही है कि when object is moving towards the mirror, image will go away from the mirror, पहली चीज। दूसरा, size of image will continuously increase in this way, right, size of image is increasing, right. अब अगर ऑब्जेक्ट हमारा मान लो यहाँ पे रखा था, अब मैं ऑब्जेक्ट को दूर ले जा रहा हूँ Principle Axis से, ऐसे देखना ये दूर ले जा रहा हूँ, तो इमेज क्या हो रहा है, पास आ रहा है, पास आ रहा है, और उसका साइज क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, ऐसे ऐसे डिक्रीज हो रहा है। तो क्या याद रखना है कि in case of concave mirror, if object is moving towards the mirror, if object is moving towards the mirror, image will go away from the mirror and size, if again, if in case, in case of concave mirror, if we are moving object towards the mirror, object is moving towards the mirror, image will go away from the mirror and size of image will increase. पहली बात। दूसरी बात, if object is moving away from the mirror, away from the concave mirror, concave mirror, image जो होगा वो क्या होगा, will move towards the mirror and size of image will increase. Star this point और नोट डाउन जरूर कर लेना इस बात को, राइट। तो ये हमारी कॉन्केव की स्टोरी थी। कॉन्केव और कॉन्वेक्स अभी तक हम समझ चुके हैं किस तरीके से होगा, राइट। अब जल्दी से हम बात करते हैं किसके बारे में, आगे दोनों को कंपेयर कर लेते हैं, राइट, कॉन्केव और कॉन्वेक्स को। तो देखो जैसे हम concave mirror की बात करें तो concave mirror में ये चीज हमने याद रखना है, ये सिक्स पोजीशंस हमारे ऑब्जेक्ट के हो गए, उनके केस में इमेज हो गया, और इमेज का नेचर और साइज को मैंने यहाँ पे कंपेयर कर लिया है, राइट। देखो यहाँ पे image when object was at infinity, image what was at focus. इस केस को आप फिफ्थ केस से रिलेट करो, ये दोनों केस एक साथ लो। ऑब्जेक्ट इन्फिनाइट पे रखा, इमेज Focus पे बना, ऑब्जेक्ट Focus पे रखा, इमेज इन्फिनाइट पे बना, उल्टा। इन दोनों केस को आप एक साथ लो। ऑब्जेक्ट बियॉन्ड सी रखा, image between c and f बना, object between c and f रखा, इमेज बियॉन्ड सी बना। सीधी सी बात है, ये याद हो जाएगा खुद ही, पैटर्न समझ लो, याद होने में दिक्कत नहीं होगी। पहला क्या था, when object was in infinite, image will form at focus, when object is at focus, image will be at infinite, तो याद हो गए। तीसरा, when object is beyond C, image will form between C and F. चौथा, इसका उल्टा, when object is between C and F, image will form beyond C. पांचवा, very simple, object is at C, image will be at C. Sixth special case, when object is placed between F and P, image will form behind the mirror, virtual, erect and enlarged, right?
कॉन्वेक्स की बात कर लेते हैं। कॉन्वेक्स में दो ही केस है, बड़ा सिंपल। दोनों ही केस में एक तो इनफाइनाइट हो गया, दूसरा near mirror हो गया। इनफाइनाइट तो यहाँ पे जैसे Focus पे बन जा रहा था, यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, एट Focus. Near the mirror जाओगे तो बिटवीन पी एंड एफ बन जाएगा। यहाँ पे कॉन्वेक्स के केस में हमेशा वर्चुअल और Erect ही आएगा। Question can be asked, name the mirror जिससे हमेशा हमें वर्चुअल और Erect इमेज मिलता है। तो in this case image is always virtual and erect. Concave mirror से हमेशा वर्चुअल और Erect इमेज मिल रहा है। अच्छा, दूसरी चीज की जब इनफाइनाइट पे था तो पॉइंट साइज मिला, और जब नियर द mirror हम चले गए तो डिमिनिश्ड मिला। मतलब Convex mirror से मिलने वाला इमेज हमेशा वर्चुअल होगा, और साथ ही साथ स्टार दिस पॉइंट, साथ ही साथ जो उसका साइज होगा वो ऑब्जेक्ट से हमेशा छोटा होगा। Getting my points? Convex mirror always forms virtual image and diminished image. It's very simple. Convex always virtual and diminished. Now compare the virtual case of convex with virtual case of concave. Virtual concave में अगर हम जाएंगे तो क्या होगा? यहाँ concave के केस में क्या हो रहा है, जो Virtual image है concave का वो इनलार्ज्ड है, वर्चुअल है जो कॉनकेव में बन रहा है वो इनलार्ज्ड इमेज बना रहा है, हाईली इनलार्ज्ड। लेकिन जो कॉन्वेक्स का वर्चुअल है वो क्या बना रहा है, डिमिनिश्ड बना रहा है, हमेशा ऑब्जेक्ट से छोटा बना रहा है। अब क्वेश्चन कहे कि आपके सामने और एक दो मैंने कुछ mirror एबीसी mirror रख दिया, how will you identify that which one of this two is concave and which one is convex? Simply क्या करना, उसके ऑब्जेक्ट को, अपने फेस को आप उसके पास में लेके जाओ, mirror के पास में ले जाए, लेके गए, इसका मतलब आप अपने फेस को ऑब्जेक्ट मानो, and now object is between P and F, पास में रखे mirror के, mirror के पास में रखे हो, मतलब क्या है कि object is placed between F and P, focus and pole. And what will be nature of image if mirror is concave? Now see the object, if in object is in uh, image, see the image, if image is enlarged, if image is enlarged, then it, it is sure that it is confirmed that mirror is concave, because concave mirror forms virtual and enlarged image, right? आपने mirror के पास में फेस करने का, अगर फेस हमारा Erect बना इमेज उसका और इनलार्ज्ड बना, it is sure that mirror is concave. लेकिन अगर Erect बन रहा है, Erect बन रहा है, वर्चुअल क्लियर है, लेकिन डिमिनिश्ड बन रहा है, छोटे साइज का इमेज बन रहा है, it is sure that mirror is convex. It's very simple in this way. This is the question of board, question is already asked, right? तो इस तरीके से आप दोनों को कंपेयर करके बताओगे। Till now we had, uh, some idea about ray diagram, right? Not some complete idea about ray diagram and, uh, in which, uh, case image will be virtual and in which case image will be, uh, real. अब हम कर सकते हैं इन सारी चीजों को। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या याद रखना है, concave mirror can form real and inverted, convex always form virtual, sorry, concave mirror can form real and virtual both, and convex always form virtual. Point first, first point, what is first, first point?
Concave mirror always forms real, concave mirror can form real and inverted as well as virtual and erect both. Concave mirror can form real and virtual both type of images. Convex cannot form real image. Convex always forms virtual image. ये चीज पहली बात हमारी हो गई कि जो कॉनकेव है वो रियल वर्चुअल दोनों बनाएगा, कॉन्वेक्स हमेशा वर्चुअल बनाएगा, राइट। दूसरी बात, कॉनकेव का जो वर्चुअल होगा वो बस एक केस में बनेगा और वो हाईली इनलार्ज्ड होगा। कॉन्वेक्स का जो वर्चुअल होगा वो हमेशा डिमिनिश्ड होगा, दैट्स इट, राइट। तो इतनी चीजें हमें याद रखनी है, राइट। अब इसके बाद हमारा यहाँ पे चैप्टर कंप्लीट हो जाता है और अभी तक हमें ये आइडिया लग चुका है कि जो कॉन, अ, concave mirror है, Convex mirror है, उससे कैसे रे डायग्राम बनेगा, ये हम समझ चुके हैं, right. In next, uh, lecture we will discuss sign convention और उसके बिहाफ पे मिरर फॉर्मूला मैग्निफिकेशन की बात करके हम रू-, अ, न्यूमेरिकल्स की बात करेंगे जो मिरर से पूछे जाते हैं, और हमारा पहला टॉपिक रिफ्लेक्शन फिनिश हो जाएगा। तो next lecture will be completely based on numerical, right. In, uh, we, we will discuss types of numerical जो कि आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, राइट। चलो okay, all the best class.